यूट्यूब चैनल स्टडी tips पर। तो दोस्तों, जैसा कि हम लोगों ने वैदिक सभ्यता स्टार्ट किया था दोस्तों, हम लोगों ने वैदिक सभ्यता में ऋग वैदिक काल को कंप्लीट कर चुका हूं। तो दोस्तों, आज हम लोग vedic civilization के पार्ट टू पर, यानी कि उत्तर वैदिक सभ्यता को के चर्चा करने के लिए यहाँ पर उपस्थित हुए हैं। दोस्तों, इस वीडियो में आपको उत्तर वैदिक सभ्यता के सारे फैक्ट्स डिटेल में देखने को मिलेंगे, समझने को मिलेंगे। दोस्तों, इस वीडियो में क्या-क्या होने वाला है दोस्तों, इस वीडियो लेक्चर में, तो वैदिक सभ्यता के आर्यों का विस्तार कैसा था, उनका सामाजिक स्थिति कैसा था, उनके आर्थिक स्थिति कैसे थे, उनका धार्मिक स्थिति, वो उनका धार्मिक जीवन कैसा था, इन सारे पॉइंट्स पर हम लोग चर्चा करेंगे, वो भी डिटेल में। तो चलिए हम लोग करते हैं अपने वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों, ये है उत्तर वैदिक काल, यानी कि आर्यों का जो काल है उत्तर वैदिक काल में, वो, वो काल कब से कब माना जाता है दोस्तों? तो 1000 से 600 ईसा पूर्व, 1000 से 600 ईसा पूर्व। और हम लोगों ने देखा था कि ऋग वैदिक काल में, ऋग वैदिक काल का जो काल माना जाता है दोस्तों, वो माना जाता है 1500 ईसा पूर्व से लेकर 1000 ईसा पूर्व। तो ये क्या हुआ, समय का यहाँ पर चेंज हुआ दोस्तों। समय चेंज हुआ होगा तो लोगों के जीवन शैली में भी चेंज आया होगा, उसके सामाजिक जीव-, जीवन में भी चेंज आया होगा, उसके राजनीतिक जीवन में भी चेंजेज आए होंगे दोस्तों, उनके कर्मकांड में चेंज आया होगा। तो हम लोग उन चेंज को, उन चेंजेज को, उन परिवर्तन को यहाँ पर विस्तार से देखेंगे। दोस्तों, हम लोगों ने देखा था कि आर्य, आर्य लोग कहाँ से आए थे, तो अलग अलग इतिहासकार आर्यों के आगमन को लेकर अलग-अलग मत दिए हैं, उनमें कुछ मतभेद देखने को मिला है। लेकिन हम लोगों ने माना कि max muller साहब ने बताया था कि आर्य मध्य एशिया से आए हैं और उसको मतलब ये ज्यादातर इतिहासकार माने, तो हम लोगों ने वही मानकर चल रहा हूं कि आर्य लोग मध्य एशिया से आए और वो लोग सप्त सिंधु प्रदेश, अफगानिस्तान वाले रीजन में आकर बस गए, पंजाब वाले रीजन में आकर बस गए। तो दोस्तों, अब है कि उत्तर वैदिक काल में जो है अब वो, वो लोग रहना स्टार्ट किए, तो धीरे-धीरे जब लोग कहीं पर रहना स्टार्ट करते हैं तो अपना विस्तार, अपना एक्सटेंड, एक्स, एक्सपेंशन को बढ़ाते हैं दोस्तों, एक्सपेंड करते हैं अपने एरिया को। तो ये लोग भी, ये जो आर्य लोग हैं, उत्तर वैदिक काल में अपना एरिया का विस्तार किया दोस्तों। जैसा कि हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ पर क्या है कि उत्तर में हिमालय से लेकर ये जो पश्चिम है अफगानिस्तान से ये पूर्व में उत्तरी बिहार तक अब ये यहाँ आ चुके थे, और दक्षिण में विंध्य पर्वतमाला तक, ये, ये यहाँ दिख रहा होगा कि विंध्य पर्वतमाला, ये जो विंध्य पर्वतमाला है, दक्षिण में विंध्य पर्वतमाला, उत्तर में हिमालय, इधर पाकिस्तान और पूर्व में उत्तर बिहार, उत्तरी बिहार तक इनका एक्सपेंशन हो चुका था। इसमें कुछ जनपद भी बन गए थे दोस्तों, कुरु थे, पांचाल था, तो ऐसे ऐसे कुछ जनपद के बारे में भी हम लोग जानेंगे यहाँ पर कैसा राजनीतिक व्यवस्था था दोस्तों। चलिए देखते हैं। यहाँ देखिए कि इनका आर्यों, ये तो आर्य थे पहले, उत्तर जो ऋग वैदिक काल में आर्य थे वो लोग क्या करते थे कि लोग वो घुमंतु टाइप से होते थे, ठीक है, एक जगह से दूसरे जगह जाकर बसते रहते थे, जहां पर जैसा रहने का साधन सुविधा देखते थे वहां बस जाते थे। धीरे धीरे वो अपने एरिया का, अपने रहने का विस्तार किया। तो ये देखिए उत्तर वैदिक काल में ये उत्तर में हिमालय आपको दिख रहा होगा, हिमालय से लेकर दक्षिण में ये विंध्य पर्वतमाला तक फैल गए। पूर्व में ये कहाँ तक चले गए दोस्तों? उत्तरी बिहार का ये रीजन है, उत्तरी बिहार का, और ये, ये पश्चिम में अफगानिस्तान तक। तो आर्यों का विस्तार इस तरह से था दोस्तों, आपको इसे याद रखना है उत्तर वैदिक काल में। अच्छा, उत्तर वैदिक काल में इनकी जो सामाजिक स्थिति क्या थी, अब हम लोग उस पर चर्चा करेंगे दोस्तों। तो उत्तर वैदिक काल में समाज, जो समाज था वो चार वर्णों में विभक्त था। जैसा कि हम लोगों ने देखा था कि ऋग वैदिक काल में भी समाज चार वर्णों में ही विभक्त था, लेकिन वहां पर जो विभाजन का जो आधार था दोस्तों वो जन्म नहीं होकर कर्म हुआ करता था। यानी कि अगर कोई रक्षा का काम कर रहा है तो वो क्षत्रिय, कोई अगर वैद्य वाला काम कर रहा है तो वो वैद्य हो गया दोस्तों, कोई अगर पंडितई कर रहा है तो वो ब्राह्मण हो गया, कोई अगर व्यापार कर रहा है तो वह वो वैश्य हो गया। यानी कि ऋग वैदिक काल में कर्म आधार था विभाजन का, लेकिन यहाँ जो उत्तर वैदिक काल में ये विभाजन का आधार बदल गया दोस्तों, और यहाँ पर हो गया, आपको याद रखना है कि उत्तर वैदिक काल में जो समाज के विभाजन का आधार था वो कर्म नहीं रहकर जन्म हो गया दोस्तों, तो याद रखना है इसे। और अब देखेंगे कि सामाजिक स्थिति में स्त्रियों की स्थिति कैसी हो गई दोस्तों। तो हम लोगों हम लोग जानेंगे, ये चीज आपको बता दें कि स्त्रियों की स्थिति अब उतनी अच्छी नहीं रही थी दोस्तों। हम लोगों ने देखा था कि ऋग वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति अच्छी थी, वो सभा और समिति में भाग ले सकती थी, अपने पति के साथ बैठकर यज्ञ में भी भाग ले सकती थी, तो उनको और उनको शिक्षा का भी अधिकार था दोस्तों। लेकिन उत्तर वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति उतनी अच्छी देखने को नहीं मिली है। यहाँ पर स्त्रियों का जो उपनयन संस्कार होता था दोस्तों वो बंद कर दिया गया। अथर्ववेद में ऐसा देखने को मिला है, ऐसा उल्लेख है कि अथर्ववेद में कन्या के जन्म की निंदा की गई है, यानी कि जो कन्या का जन्म होता था, बेटियों के जन्म का इसमें निंदा किया गया है दोस्तों। तो वही ऐतरेय ब्राह्मण में कन्या को चिंता का कारण बताया गया है दोस्तों। इससे पता चलता है कि स्त्रियों की स्थिति ऋग उत्तर वैदिक काल में अच्छी नहीं रही होगी। उसी तरह से तैत्तिरीय ब्राह्मण में जो स्त्री को क्या कहा गया, शूद्रवत पतित, यानी कि बहुत लोअर कैटेगरी का उसको माना गया दोस्तों, शूद्रवत पतित का संज्ञा दिया गया उसे। तो वही सतपथ ब्राह्मण में जो पुरुष को, पुरुष की पत्नी को अर्धांगिनी कहा गया, यानी कि स्त्री का कोई अस्तित्व नहीं है विदाउट पुरुष, ठीक है दोस्तों। और उसके बाद जो सभा और समिति होता था, जो कि ऋग वैदिक काल में बहुत ही इंपॉर्टेंट एक संस्था था, उसमें भाग लेना यहाँ पर उत्तर वैदिक काल में बंद कर दिया गया दोस्तों। उसके बाद जो स्त्रियां पतिव्रता नहीं होती थी उसके लिए वरुण प्रभास प्रथा भी यहाँ पर संपन्न कराया जाता था दोस्तों। बात आती है कि जाबलो, यहाँ पर एक नोट है कि जाबलो जाबलोपनिषद, जो जाबलोपनिषद था उसमें चारों आश्रम का उल्लेख देखने को मिला है उत्तर वैदिक काल में। ये चारों आश्रम क्या होते थे दोस्तों? ये चार आश्रम होते थे जो हमारे जीवन का चार पड़ाव होता है, ठीक है दोस्तों, चार पड़ाव होता है, उसको चार आश्रम बोलते थे। 25-25 वर्ष में इसको बांटा गया था। एक होता है बचपन, यौवन, जवानी, बुढ़ापा, तो ये सब चार आश्रम, इसी तरह से संन्यास, तो एक चार आश्रम का जो उल्लेख किया गया है किसमें किया गया था? जाबलोपनिषद में। बात आती है कि क्या इस समय भी कुछ स्त्रियां थी जो पढ़ी लिखी थी, तो उन कुछ स्त्रियों का नाम आता है। तो आपसे पूछा जाए कि उत्तर वैदिक कालों की कुछ स्त्रियों को बताइए जो कि पढ़ी लिखी थी, तो इसमें नाम आता है दोस्तों मैत्रेयी, गार्गी, सलवा, वनवा, काव्यायनी इत्यादि। इनका नाम हमें ग्रंथों में देखने को मिला है उत्तर वैदिक काल के ग्रंथों में, ठीक है दोस्तों। आगे हम लोग देखते हैं कि जो उत्तर वैदिक काल के लोग थे उसकी आर्थिक स्थिति किस पर निर्भर थी। हम लोगों ने देखा था कि जो ऋग वैदिक काल था उसमें उसकी आधार था जो आर्थिक स्थिति का, वो पूरी तरह से पशुपालन था दोस्तों। लेकिन अब यहाँ पर लोग क्या हुए, जब समय चेंज हुआ, लोग रहने लगे, धीरे धीरे लोगों को सोच समझ का शक्ति ये विकसित हुआ, तो यहाँ पर लोग कृषि करना स्टार्ट किए दोस्तों। और आर्थिक स्थिति का जो आधार था दोस्तों ये क्या था, उत्तर वैदिक काल में कृषि हो गया, मतलब लोग कृषि करना स्टार्ट कर दिए। यहाँ देखिए, यहाँ पर लिखा हुआ है, एक कोई ग्रंथ से लिया गया कोई श्लोक है कि वैदिक कृषि में जुताई का महत्व, यानी कि जो वहां पर कृषि का बहुत ही महत्व था। हमारे खेती में बैल, कृषक से, सेवक गण से, हल से, बंधी रस्सियों से एवं चाबुक से सुख व समृद्धि आती है दोस्तों। मतलब कृषि ही जो था मुख्य आर्थिक व्यवस्था का आधार माना गया था उत्तर वैदिक काल में। अच्छा, जब कृषि था तो वहां पर कुछ फसलें भी उगाई जाती होंगी, तो उस समय के कुछ फसलें थी जो बहुत मुख्य फसल थी दोस्तों। तो ये एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, इनका नाम आपको इसे याद रखना है। जैसे कि चावल, तो उस समय चावल को उत्तर वैदिक काल में क्या कहा जाता था? व्रीहि। आपको याद रखना है, चावल को कहा जाता था व्रीहि। मांस जो कि उड़द, जो कलाई कहीं कहीं बोला जाता है, तो मांस कहा जाता था उड़द को, यव कहा जाता था जौ को, और गोधूम कहा जाता था गेहूं को दोस्तों। तो इसे आपको याद रखना है। उत्तर वैदिक काल में लोगों को लोहे की जानकारी हो गई थी दोस्तों। तो लोग लोहे के बारे में जान गए, लोहे से बने अस्त्र शस्त्र का यूज करने लगे थे दोस्तों। तो हमको यहाँ से पता चलता है कि उत्तर वैदिक काल में लोग थोड़े से डेवलप हो गए थे, चूंकि ये एक ग्रामीण सभ्यता थी, हम लोग ये, ये बात पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, तो लोहे की जानकारी हो गई थी इन्हें। तो उत्तर वैदिक काल में लोहे को अयस के नाम से जाना जाता था। दो तरह के अयस होते थे दोस्तों, श्याम अयस या कृष्ण अयस। तो अयस को बोला जाता था श्याम अयस या कृष्ण अयस को बोला जाता था लोहा। क्या बोला जाता था? श्याम अयस या कृष्ण अयस बोला जाए, आपसे पूछा जाए कि उत्तर वैदिक काल में श्याम अयस या कृष्ण अयस क्या है, तो आपको बताना है लोहा। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए, जो कि बहुत ही लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं कि लौह अयस क्या है, तो ये है दोस्तों तांबा। ठीक है, लौह अयस तांबा था उत्तर वैदिक काल में। बात आती है दोस्तों कि शतपथ ब्राह्मण में जो है उत्तर वैदिक काल में शतपथ ब्राह्मण में देखा गया है हल का वर्णन है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि उत्तर वैदिक काल में कृषि को बहुत महत्व दिया गया था, तो शतपथ ब्राह्मण में हल का वर्णन किया गया है, आपको इसे याद रखना है। यहां पर आती है दोस्तों कि लोग डेवलप हो गए, लोग अपने कला में निपुण होने लगे, लोहे के औजार बनाने लगे, पॉट बनाने लगे, ठीक है दोस्तों, बर्तन बनाने लगे, मृदभांड बनाने लगे, ठीक है। तो वहां पर जो मिट्टी से बने बर्तन जो होते थे उसमें से कुछ बर्तन यहाँ मिले हैं दोस्तों। तो वहां क्या होते थे जो बहुत ही प्रचलित था, काला व लाल मृदभांड, काली पॉलिशदार मृदभांड, चित्रित धूसर मृदभांड और लाल मृदभांड। तो दोस्तों यहाँ कुछ बर्तन बने दिख रहे हैं, ये है चित्रित धूसर मृदभांड, ठीक है। उस समय के कुछ बर्तन का यहाँ पर ये आपको पिक्चर दिख रहा होगा, ये है चित्रित धूसर मृदभांड, काला, ये काला मृदभांड, लाल मृदभांड, ये पॉलिशदार मृदभांड और कुछ उस समय के बर्तन आपको देखने को मिल रहे हैं। इसको देखकर पता चलता है कि लोग क्या हो गए थे, थोड़े से विकसित हो गए थे, थोड़े से डेवलप हो गए थे दोस्तों। आपको इसको देखकर पता चलता है। आज भी हम लोग इस तरह के बर्तन को स्पेशल यूज करते हैं, कभी फैशन के दृष्टिकोण से अच्छे-अच्छे बर्तन बनाने के लिए इस तरह के बर्तनों को आज भी यूज किया जाता है दोस्तों। तो इस तरह से अच्छा बात आती है कि जो मृदभांड होते थे, तो उस समय जो सबसे प्रचलित मृदभांड था दोस्तों वो था का चित्रित धूसर मृदभांड। क्या था दोस्तों? चित्रित धूसर मृदभांड को विशिष्ट यहाँ पर आ, मान्यता दी गई थी। ये वाला, ये जो है, तो ये ज्यादातर यूज में लिया जाता होगा, इस तरह से इसका ज्यादा उल्लेख किया गया है, ये देखा गया है दोस्तों चित्रित धूसर मृदभांड, ये यहाँ पर दिख रहा है। चलते हैं अगले पॉइंट पर कि जो लोहे का जानकारी इसको हो गया था उत्तर वैदिक काल में, तो धारवाड़ जो कि कर्नाटक का एक जगह है, वहां पर सबसे पहले, सबसे पहले अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले लोहे का साक्ष्य हमको कहां से मिला, तो आपको बताना है कि कर्नाटक के धारवाड़ से। बात आती है कि गांधार जो कि पाकिस्तान में था दोस्तों, और हम लोगों ने देखा कि जो उत्तर वैदिक काल का विस्तार अफगानिस्तान से लेकर उत्तरी बिहार तक, उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में कहाँ तक था? तो विंध्य पर्वत तक था दोस्तों। तो गांधार भी उस समय इस रीजन में आता था। तो यहाँ भी उसी समय, ठीक है, यहाँ भी उसी के टाइम पर लोहे का उपयोग शुरू हो गया था दोस्तों। और ये लगभग एक हजार, एक हजार ईसा पूर्व आसपास की बात है, एक हजार ईसा पूर्व आसपास की बात है दोस्तों। एक जगह है अतरंजी खेड़ा, यहाँ से लोहे के सर्वाधिक औजार प्राप्त किए गए हैं। अतरंजी खेड़ा से लोहे के सर्वाधिक औजार प्राप्त किए गए हैं दोस्तों। ये जो कुछ यहाँ पर लोहे के हथियार दिख रहे हैं आपको, ये उत्तर वैदिक काल के लोहे के हथियार हैं। लोग लोहे के हथियार बनाने लगे थे, तो लोहे के हथियार बनाने के लिए उनको बहुत स्किल्ड होना जो पड़ता होगा दोस्तों। तो इससे पता चलता है कि लोग अभी क्या हो रहे थे, धीरे-धीरे डेवलप्ड हो रहे थे। अब जब लोहे के हथियार बनाने लगे होंगे तो यहाँ पर युद्ध भी स्टार्ट हो गया होगा दोस्तों। लोग अप-, आपस में युद्ध भी कर रहे होंगे, तो इसके बारे में भी हम लोग आप आगे चर्चा करेंगे। यहाँ कुछ बर्तन दिखाई जा रही है जो कि बहुत ही डेकोरेटेड है दोस्तों, इस तरह से डेकोरेट किया जाता तो होगा, रहा होगा। तो लोग अब डेवलप्ड हो चुके थे, ठीक है। ये कुछ औजार दिख रहा है उस समय के ऋग, उत्तर वैदिक काल के। और लोहे का चूंकि हम लोग जान रहे हैं कि इस समय लोहे की जानकारी आर्यों को हो चुकी थी, ठीक है। चलते हैं कि इसके राजनीतिक जीवन में क्या चल रहा था उस समय दोस्तों। तो हम लोगों ने देखा कि उत्तर वैदिक काल में लोग लोहे के औजार बनाने लगे थे और ये साक्ष्य सामने आया है, ये प्रमाण आया है, वहां के ग्रंथों को पढ़कर ये प्रमाण देखने को मिला है कि यहां पर राजनीतिक प्रभाव स्पष्ट रूप से सामने आ गया दोस्तों। उत्तर वैदिक काल में जो राजनीतिक प्रभाव स्पष्ट रूप से देखने को मिला, सभा और समिति का प्रभाव खत्म हो गया। जो कबीले होते थे, कबीले में हेड होते थे राजन, वो सब खत्म हो गया दोस्तों, सभा समिति खत्म हो गया। अब जो था वो जो कबीले थे वो जनपद का रूप धारण करने लगा। जनपद हम लोग आगे पढ़ेंगे, जनपद से महाजनपद, तो हम लोग 16 महाजनपद के बारे में भी आगे पढ़ेंगे। आप लोगों को अगर हमारा वीडियो अच्छा लगता है, अगर हमारा कंटेंट अच्छा लगता है जो आप लोगों के लिए इतना रिसर्च करके हम लोग आपके लिए डिटेल में लाते हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लोगों को बताइएगा कि ये चैनल पर डिटेल में हर कुछ कराया जा रहा है दोस्तों। तो चलते हैं इसके राजनीतिक जीवन के बारे में कि इसके सभा समिति का इसमें प्रभाव को खत्म कर दिया गया था। कबीलों का, कबीले जो होते थे वो जनपद का रूप धारण करने लगे दोस्तों। और यहां पर देखिए ये जो भरत और पुरु, ठीक है, उस समय हम लोग देखे थे ऋग वैदिक काल में कि भरत और पुरु वंश के जो होते थे वो लोग आपस में मिल गए थे। तो अब क्या हुआ कि ऋग वैदिक, उत्तर वैदिक काल में भरत और पुरु ने मिलकर एक कुरु जनपद का स्थापना किया। ये देखिए यहाँ पर कुरु जनपद आपको यहाँ पर मैप में दिख रहा होगा। आप लोग PDF वहां टेलीग्राम लिंक से डाउनलोड करके PDF को केवल देख लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा दोस्तों। आपको नोट करने का कुछ भी जरूरत नहीं है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम लिंक का चैनल मैं डाल डलवा दूंगा, ठीक है दोस्तों। तो यहां पर क्या है कि भरत व पुरु ने कुरु जनपद की स्थापना किया। चलते हैं कि तुर्वस व क्रिवी, तुर्वस व क्रिवी ने पांचाल जनपद का स्थापना किया। ये सब पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, किसी भी इंपॉर्टेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए मैं तो आपको ये सब पॉइंट याद रखना है। तुर्वस व क्रिवी ने पांचाल जनपद का स्थापना किया। यहाँ पर ये पांचाल जनपद है, ठीक है, हम लोगों ने विस्तार को भी देखा। और जो राजा राजा होते थे, ठीक है दोस्तों, जो राजनीतिक जीवन अब जब आ गया तो राजा भी होते होंगे जनपद के। तो जो राजाओं को इस इस समय उत्तर वैदिक काल में राजाओं को अलग-अलग नामों से जाना जाता था। उत्तर में राजा को विराट के नाम से जाना जाता था। किसके नाम से? विराट के नाम से। ये बहुत बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है दोस्तों, ठीक है। बात आती है कि पूर्व में किस नाम से जाना जाता था, तो पूर्व वाले रीजन में राजा को सम्राट कहा जाता था दोस्तों। तो दक्षिण वाले रीजन में राजा को भोज कहा जाता था, ठीक है दोस्तों। और जो पश्चिम वाला रीजन होता था इसमें राजा को स्वराट कहा जाता था। क्या कहा जाता था दोस्तों? स्वराट। और जो मध्य वाला रीजन होता था इसमें राजा को राजा ही कहा जाता था। तो हम लोगों ने देखा कि राजनीतिक जीवन में क्या-क्या चल रहा था। उसके बाद देखते हैं कि क्या ये जो राजा होता था इसमें जो राजा का पद यानी कि राजा के बाद और कौन राजा बनेगा। तो दोस्तों उस समय जो उत्तर वैदिक कालीन में राजा का पद अनुवांशिक हो गया था, ठीक है, मतलब राजा का पुत्र राजा बनेगा। और ऐसा संभवतः देखा गया है कि राजा का जो ज्येष्ठ पुत्र यानी कि जो सबसे बड़ा पुत्र होता था उसे राजगद्दी दिया जाता था, उत्तराधिकारी माना जाता था। इस समय बहुत सारे उत्तराधिकारी ये सॉरी अधिकारी भी आए दोस्तों, जिसके बारे में हम लोग आगे चर्चा करेंगे, जैसे कि संग्रहिता, गोवीकर्तन, इनका क्या-क्या काम था ये भी हम लोग देखेंगे, ठीक है दोस्तों। राजाओं के द्वारा किया जाने वाला यज्ञ राजाओं का प्रभाव यज्ञों के द्वारा बढ़ने लगा। दोस्तों उस समय जो था राजा यज्ञ करवाते थे, ठीक है दोस्तों, जो ये उत्तर वैदिक काल में राजाओं द्वारा जो यज्ञ करवाया जाता था, इन यज्ञों के द्वारा राजाओं का प्रभाव देखने को मिलता था दोस्तों, और इन यज्ञों के द्वारा राजाओं का प्रभाव बढ़ना शुरू हो गया। तो ये इन यज्ञों का उत्तर वैदिक काल में बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण विशेषता है दोस्तों, इनको जानना बहुत ही आवश्यक है। तो कुछ यज्ञ के बारे में हम लोग जानेंगे, जैसे कि राजसूय यज्ञ, अश्वमेध यज्ञ, वाजपेय यज्ञ, ये क्या होते हैं, किस लिए किए जाते हैं, तो हम लोग देखते हैं एक एक करके, ठीक है दोस्तों। राज यज्ञ में आता है राजसूय यज्ञ। तो दोस्तों राजसूय यज्ञ जो था वैदिक काल का एक विख्यात यज्ञ था, मतलब बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध यज्ञ था। इसमें कोई भी राजा अगर चक्रवर्ती सम्राट, यानी कि चक्रवर्ती सम्राट का मतलब होता था बहुत ही पावरफुल राजा अगर बनना चाहता था तो उसे एक यज्ञ करना पड़ता था जिसका नाम था राजसूय यज्ञ, ठीक है दोस्तों। और इस राजसूय यज्ञ का जो वर्णन है, ठीक है, ये आपको यजुर्वेद में देखने को मिलता है। इसको आपको याद रखना है कि राजसूय यज्ञ का वर्णन आपको यजुर्वेद में देखने को मिलता है, ठीक है दोस्तों। इसका जो विधि होता था दोस्तों, चक्रवर्ती, जिसको चक्रवर्ती राजा बनना होता था, ठीक है, तो उसको राजसूय यज्ञ संपन्न कराना पड़ता था। और वो जब संपन्न कराता था तो एक घोड़ा, एक घोड़ा को छोड़ा जाता था, ठीक है दोस्तों, एक अश्व को छोड़ा जाता था, जहां से यज्ञ कराता था वहां से एक घोड़ा को छोड़ा, छोड़ना पड़ता था। वह घोड़ा क्या होता था कि अलग-अलग राज्यों में, अलग-अलग राज्यों में जाकर और प्रदेशों में घूमते रहता था। अब उस घोड़े के पीछे पीछे जहां से चक्रवर्ती सम्राट जो बनना चाहता था उस राज्य का, उस जनपद का गुप्तचर क्या होता था, पीछे पीछे चलता था और कुछ सैनिक भी होता था। अगर कोई राजा, ठीक है, अगर कोई राजा उस घोड़े को पकड़ लेता था, ठीक है, तो फिर वो राजा के साथ उसको युद्ध करना पड़ता था, ठीक है, जो उस अश्व को छोड़ा था। तो फिर क्या होता था, अगर वो युद्ध में हार जाता था तो उसको उसका अधीनता स्वीकार करना पड़ता था। और अगर कोई राजा उस घोड़े को अपने मन से, अपने राज्य से पास करने दे रहा है तो इससे इसका पता चलता था कि वो जो राजा है उस चक्रवर्ती सम्राट का अधीनता स्वीकार कर रहा है, ठीक है दोस्तों। तो राजसूय यज्ञ इसलिए किया जाता था, जो राजा चक्रवर्ती सम्राट बनना चाहता था वो क्या करता था, राजसूय यज्ञ करवाता था। और महाभारत काल में युधिष्ठिर ने राजसूय यज्ञ करवाया था दोस्तों। तो आप लोगों ने सुना होगा कि राम ने भी एक अश्व छोड़ा था जिसमें लव कुश वाला बात था, तो वो राजसूय यज्ञ नहीं था दोस्तों, वो अश्वमेध यज्ञ था। उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है दोस्तों। चलते हैं अब इस राजसूय यज्ञ, ये देखिए ये यहाँ पर दिख रहा है कि जो युधिष्ठिर के द्वारा किया गया राजसूय यज्ञ, ठीक है। यहाँ आपको एक घोड़ा दिख रहा है, ठीक है, इस घोड़ा को छोड़ा जाता था, ठीक है। अब ये घोड़ा क्या होता था कि राज्य में, अलग-अलग राज्य में घूमता था। उसके बाद जब ये पूरा राज्य में घूम कर चला आता था तो पता चलता था कि हाँ ठीक है, कितने राजाओं ने हमारा अधीनता को स्वीकार किया और कितने राजाओं ने नहीं किया। अगर जिसने नहीं किया तो उसके साथ ये राजा युद्ध करता था, फिर उसको हराता था और फिर अधीनता स्वीकार करता था। ये आपको दिख रहा होगा जिसमें कि कृष्ण और कृष्ण जी बैठे हुए हैं, कृष्ण देव वासुदेव जी बैठे हुए हैं, राजसूय यज्ञ करवा रहे हैं युधिष्ठिर के द्वारा, ठीक है दोस्तों। चलते हैं हम लोग अगले यज्ञ पर, अश्वमेध यज्ञ। तो दोस्तों अश्वमेध यज्ञ जो था ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यज्ञ था और ये उत्तर वैदिक काल में यानी कि एक वैदिक यज्ञ था दोस्तों। अश्वमेध यज्ञ वही या राजा करवा सकता था जो चक्रवर्ती सम्राट होता था, ठीक है। चक्रवर्ती सम्राट बनने के लिए राजसूय यज्ञ करवाना पड़ता था और अश्वमेध यज्ञ वो राजा करवा सकता था जो चक्रवर्ती सम्राट होता था। बात आपको समझना है। अच्छा, और क्या चक्रवर्ती सम्राट ही करवा सकता है केवल अश्वमेध यज्ञ? तो नहीं, ऐतरेय ब्राह्मण में, ऐतरेय ब्राह्मण में ऐसा कुछ साक्ष्य मिला है कि ऐतरेय ब्राह्मण में लिखा है कि इस अश्वमेध यज्ञ को और भी राजाएं, राजा के द्वारा करवाया जा सकता था, वो राजाएं जो बहुत शक्तिशाली हुआ करते थे। इस यज्ञ को कराने के बाद भी एक अश्व को छोड़ा जाता था, उसके पीछे राजकुमार को, सौ राजकुमार अश्व को लेकर निकलते थे और उसके साथ सेना होती थी उस राजा की। और वो राजा, वो जो घोड़ा होता था दोस्तों, जो अश्व होता था, उसी तरीके से पूरे देश में घूमता था। और जब वो घूम कर आ जाता था तो फिर उसको माना जाता था कि, कि सारा जो राजा है हमारा अधीनता को स्वीकार कर लिया। ठीक है दोस्तों, अश्वमेध यज्ञ को बोला जाए तो ये बहुत ही प्राचीन, अति प्राचीन, बहुत ज्यादा प्राचीन यज्ञ माना गया है दोस्तों, वैदिक यज्ञ। ऋग्वेद के दो सूक्त में, ऋग्वेद के हम लोगों ने देखा था ऋग्वेद में दस सौ अट्ठाईस सूक्त हैं, उस दस सौ अट्ठाईस सूक्त के दो सूक्त में अश्वमेध यज्ञ के अश्व के बारे में और उसमें होने वाले हवन का भी चर्चा किया गया है। ठीक है दोस्तों, और जो अश्वमेध यज्ञ का घोड़ा जो चुना जाता था, बहुत ही सुडौल, बहुत ही मतलब इस तरह का ये जो दिख रहा होगा आपको घोड़ा, ये घोड़ा चुना जाता था। ठीक है, और उसको लेकर वो अश्वमेध यज्ञ संपन्न कराने के बाद वो क्या करता था कि उसको निकाला जाता था। यहाँ पर ये निकल रहा है, उसके पीछे सेना होती थी, राजकुमार होते थे, और इस तरह से अश्वमेध यज्ञ संपन्न कराकर हम लोग क्या करते थे कि एक अच्छा, अश्वमेध यज्ञ करवाता कौन था दोस्तों? अश्वमेध यज्ञ चक्रवर्ती सम्राट करवाता था। ठीक है, तो ये बात हो गई अश्वमेध यज्ञ के बारे में। और भी ऐसा कुछ साक्ष्य मिलता है कि अश्वमेध यज्ञ वो करवा, वो करवा सकते थे जिसको कि वो करवाते थे जिसको सब, सब इच्छा, ठीक है, जितने भी उसकी इच्छाएँ हैं, जितने भी उसकी इच्छाएँ, समस्त इच्छाओं, पूरे दुनिया के पदार्थों, समस्त पदार्थों और समस्त विजय, ठीक है, समस्त विजय मतलब सारे पदार्थ, सारे इच्छाओं, सारे क्या बोलते हैं विजयों का जो इच्छुक होता था वो अश्वमेध यज्ञ करवाता था दोस्तों। अश्वमेध यज्ञ करवाने संपन्न होने के बाद जो राजा होते थे वो एक तरह से बोलिए तो अविजय हो जाता था। ठीक है, उस समय के अश्वमेध यज्ञ को कराने के बाद। चलते हैं अगले यज्ञ की, यज्ञ की ओर, जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी यज्ञ है, और वाजपेयी यज्ञ, इस यज्ञ का नाम है वाजपेयी यज्ञ। ये भी राजाओं के द्वारा करवाया जाता था उत्तर वैदिक काल में। वाजपेयी का मतलब होता है, वाज का मतलब शक्तिप्रद पेय। एक सोमरस हम लोगों ने, हमने आपको बताया था सोमरस, जिसको कि लोग एक भ्रांति फैला दिए हैं, सोमरस एक मदिरा है, ऐसा नहीं है दोस्तों। सोमरस एक एनर्जी ड्रिंक होता था, एक शक्तिप्रद पेय होता था, एनर्जी ड्रिंक। ठीक है, ये वनस्पति के द्वारा तैयार किया जाता था, क्योंकि हम लोगों ने देखा था कि सोम का मतलब वनस्पतियों का देवता, यानी कि वेजिटेशंस का गॉड। ठीक है, तो वेजी हर्बल प्रोडक्ट होता था एक कौन, सोमरस। तो क्या होता था इस यज्ञ में कि घोड़े को सोमरस पिलाकर दौड़ाया जाता था। ठीक है, तो जो वाजपेयी यज्ञ होता था दोस्तों, तो इसका जो विवरण है, इसका जो उल्लेख है, आपको आपसे पूछा जाए कि वाजपेयी यज्ञ का उल्लेख किस वेद में किया गया है, तो आपको बताना है यजुर्वेद में। ठीक है, यजुर्वेद में वाजपेयी यज्ञ का उल्लेख देखने को मिलता है। और वाजपेयी यज्ञ कराया किस लिए जाता था, तो वाजपेयी यज्ञ राजा करवाते थे अपने शौर्य को प्रदर्शन करने के लिए, कि शौर्य प्रदर्शन के लिए, ठीक है, और प्रजा के मनोरंजन के लिए भी वाजपेयी यज्ञ को कराया जाता था। इसमें क्या होता था कि घोड़ों, घोड़ों का दौड़ किया जाता था, रथ का दौड़ किया जाता था, ठीक है, और प्रजा का इसमें मनोरंजन किया जाता था। और कोई कोई इस तरह से प्रमाण मिलता है, कोई कोई ये बोला है कि मतलब उस समय, इस समय का ओलंपिक को उस समय के उस वाजपेयी यज्ञ वाला रथ दौड़ से हम लोग क्या कर सकते हैं, तुलना किया जा सकता है। तो राज और ये जो वाजपेयी यज्ञ है दोस्तों, इसको राजसूय यज्ञ, ठीक है, जिसकी चर्चा हमने अभी पिछले पीछे अभी किया था, राजसूय यज्ञ से भी श्रेष्ठ माना गया है वाजपेयी यज्ञ को। और शतपथ ब्राह्मण में, ठीक है दोस्तों, शतपथ ब्राह्मण में यह कहा गया है कि इस वाजपेयी यज्ञ को किसमें, शतपथ ब्राह्मण में, ठीक है, आपको याद रखना है कि जो स, और हम लोग, हमने आपको बताया था कि शतपथ ब्राह्मण क्या होता है, यजुर्वेद क्या है, और ये क्या बोलते हैं कि जितने भी टाइप के यजुर्वेद के ब्राह्मण है, आरण्यक है, उपनिषद है, सबके बारे में चर्चा किया हुआ है दोस्तों। आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर इसको देख सकते हैं, ठीक है। तो शतपथ ब्राह्मण में यह कहा गया है कि वाजपेयी यज्ञ को केवल ब्राह्मण और क्षत्रिय ही कर सकते हैं। तो ये हो गया वाजपेयी यज्ञ का बात दोस्तों। और मनोरंजन के लिए किया जाता था, रथ दौड़ होता था, यह एक शौर्य प्रदर्शन के लिए भी किया जाता था, तो ओलंपिक से किया, तो ये सब बात हो गई। चलते हैं आगे। और ये जो उत्तर वैदिक काल में जो आर्य लोग होते थे, इनका धार्मिक जीवन कैसा था दोस्तों? तो उत्तर वैदिक काल में जो धर्म हो गया वो कर्म कांड पर आधारित हो गया। तो ये कर्म कांड क्या है, कर्म कांड क्या है? तो जो वेद शास्त्र में जो लिखा हुआ, ठीक है, वेद शास्त्र में जो लिखे हुए कुछ नियम, ठीक है, यज्ञ के नियम, उसमें कुछ धार्मिक अनुष्ठान और विधि विधान जो होते थे, वो जो उसके उसके आधार पर जो कर्म किया जाता था, जो कर्म कांड होता था, उसे कर्मकांड कहा जाता है दोस्तों। उत्तर वैदिक काल में, उत्तर वैदिक काल में जो महत्वपूर्ण देवता हो गए वो हो गए प्रजापति। हम लोगों ने देखा था ऋग वैदिक काल में, ऋग वैदिक काल में जो महत्वपूर्ण देवता था, वहां के जो महत्वपूर्ण देवता थे इंद्र थे, जिसे पुरंदर कहा जाता था, किला को तोड़ने वाला कहा जाता था, जिसका कि उल्लेख कितना बार किया गया है आपको ये कमेंट बॉक्स में बताना है। अगर आप हमारे वीडियो को देख रहे हैं तो इसमें बताना है, ठीक है दोस्तों। हमने इसकी चर्चा की हुई है वीडियो में, पिछले वीडियो में, आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर वीडियोज को देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर पूरे history, पूरे जनरल साइंस को, जनरल स्टडीज को, जनरल साइंस को कवर कराया जाएगा। हम लोग स्टैटिक जीके का भी पार्ट लेकर आप लोगों के लिए आएंगे, ठीक है दोस्तों। तो प्रजापति महत्वपूर्ण देवता जो था उत्तर वैदिक काल में कौन था? प्रजापति, ठीक है दोस्तों, प्रजापति जो कि ब्रह्मा के पुत्र कहे जाते थे या फिर ब्रह्मा का ही रूप कहा जाता था, ये आप देख रहे हैं प्रजापति को। उस फिर उसके बाद शिव जो कि उस समय रुद्र या फिर अभी भी रुद्र का रूप कहा जाता है, ठीक है, नारायण, विष्णु, ठीक है। तो ये सब जो थे उत्तर वैदिक काल में महत्वपूर्ण देवता हुए दोस्तों। और फिर उसके बाद एक देवता थे पूषण, जिसे कि उत्तर वैदिक काल में शूद्रों का देवता कहा गया। लेकिन अगर ऋग वैदिक काल का बात करें तो पूषण को पशुओं का देवता कहा गया था दोस्तों। लेकिन उत्तर वैदिक काल में पूषन को क्या कहा गया दोस्तों? उत्तर वैदिक काल में पूषन को शूद्रों का देवता कहा गया। तो याद रखना है कि ऋग वैदिक काल में पूषन को शूद्रों का देवता, उत्तर वैदिक काल में सॉरी ऋग वैदिक में पशुओं का देवता और उत्तर वैदिक में शूद्रों का देवता, ये हो गए उत्तर वैदिक काल में पूषन। ठीक है, यहाँ पर ये देख रहे होगे पूषन, ये जो है पूषन देवता है। ठीक है दोस्तों, चलते हैं हम आगे। ये जो उत्तर वैदिक काल में, ठीक है, धार्मिक जीवन में पंच महायज्ञ का उल्लेख किया गया है। किसके लिए? पंच महायज्ञ का उल्लेख किया गया है। ये किसके लिए था दोस्तों? तो जो गृहस्थ होते थे, ठीक है, जैसे हम हैं, आप हैं, हम लोग जैसे हैं, जो गृहस्थ हैं, जो गृहस्थ जीवन जीते हैं, इनके लिए पांच महायज्ञ का उल्लेख किया गया था दोस्तों। इस पांच महायज्ञ में जो यज्ञ थे वो थे ब्रह्म यज्ञ, ठीक है, यहां दिख रहा होगा ब्रह्म यज्ञ, भूत यज्ञ, देव यज्ञ, पितृ यज्ञ, अतिथि यज्ञ। इन पांच महायज्ञ को गृहस्थ जीवन के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण माना गया था दोस्तों। तो जो ब्रह्म यज्ञ था उसमें क्या था कि जो गृहस्थ लोग होते थे उसको ऋषि मुनियों के प्रति कृतज्ञता रखना होता था, ऋषि मुनियों के प्रति आदर का भाव रखना ही ब्रह्म यज्ञ कहलाया। बात आती है कि देव यज्ञ क्या था, तो जो देवी देवताओं, देवी देवता थे दोस्तों, जो उत्तर वैदिक काल में जो देवी देवता थे उनके प्रति आदर, उनके प्रति कृतज्ञता का भाव रखना ही देव यज्ञ कहलाया। पितृयज्ञ क्या था दोस्तों, जो माता पिता अपने पितर अपने पूर्वज थे उनके प्रति आदर का भाव रखना पितृयज्ञ कहलाया। भूत यज्ञ क्या था दोस्तों, समस्त जीवधारी इस दुनिया में, इस वर्ल्ड में जितने भी जीवधारी हैं उन सबके प्रति कृतज्ञता का भाव रखना, आदर का भाव रखना भूत यज्ञ कहलाया। फिर आता है अतिथि यज्ञ। तो अतिथि में क्या होता है, आपके घर अगर कोई भी अतिथि बनकर आए तो आपको उसका आदर सम्मान करना है। ये उत्तर वैदिक काल में गृहस्थों के लिए पांच महायज्ञ का उल्लेख किया गया था। कौन-कौन? ब्रह्म यज्ञ, भूत यज्ञ, देव यज्ञ, पितृ यज्ञ और अतिथि यज्ञ। तो ये पांच महायज्ञ को हम लोगों ने देखा। अब आता है बात कि उत्तर वैदिक काल में कुछ दर्शन हुए दोस्तों, कुछ दर्शन के प्रतिपादक हुए, कुछ ऋषि मुनि थे। तो ये दर्शन होता क्या है, ठीक है दोस्तों। तो दर्शन का मतलब होता है संस्कृत दर्शन में, दर्शन का मतलब होता है संस्कृत का एक वर्ड है द्रस, संस्कृत का एक वर्ड है द्रस से लिया गया है दर्शन। ठीक है दोस्तों, द्रस से लिया गया है दर्शन। तो दर्शन का जो मतलब होता है उसका मतलब होता है कि रियलिटी, ठीक है, रियलिटी का अनुभूति, मतलब यथार्थ तत्व, सच्चाई, सत्य का अनुभव करना ही दर्शन कहलाया। तो सत्य का अनुभव करना दर्शन के द्वारा संभव हो पाता था। उत्तर वैदिक काल में कुछ दर्शन और उनके कुछ प्रतिपादक मुनि हुए जिनको कि एग्जामिनेशन में पूछा जाता है और आप, आपको इसको याद रखना है। और जब आप पिक्टोरियल व्यू से इसको देखेंगे तो आपको याद रखना बहुत ही लाजमी है दोस्तों। तो चलते हैं, ये जो दर्शन होता है इसमें क्या होता था, दर्शन से माना जाता है कि इससे लोगों का समग्र व्यक्तित्व बदल जाता है। इसमें केवल आत्मज्ञान ही नहीं, आत्म अनुभूति की भी अनु, आत्म अनुभूति होती थी दर्शन के द्वारा। तो कुछ दर्शन हैं, जैसे कि जो कुछ महत्वपूर्ण दर्शन है जिसे भारतीय दर्शन कहा जाता है और उसके जो प्रतिपादक हैं उसके बारे में हम लोग चर्चा कर लेते हैं। ये सांख्य दर्शन आपसे पूछा जाएगा कि सांख्य दर्शन के प्रतिपादक मुनि कौन थे, तो आपको बोलना है, यहाँ दिख रहा होगा सांख्य दर्शन एक बुक है, फिलॉसफी का एक बुक है सांख्य दर्शन, उसको वो कपिल मुनि के द्वारा ये प्रतिपादित किया गया था। योग दर्शन, आप लोग अभी पतंजलि का नाम तो सुन ही रहे होंगे, तो ये तो याद रहेगा ही। योग दर्शन के प्रतिपादक मुनि कौन थे? पतंजलि ऋषि थे। न्याय दर्शन के कौन थे दोस्तों? यहाँ देखिए ये गौतम ऋषि है, गौतम ऋषि। वैशेषिक दर्शन के कौन थे? कनाद ऋषि। ये देखिए कनाद ऋषि, ठीक है, कनाद मुनि जो थे वैशेषिक दर्शन के। पूर्व मीमांसा, ठीक है, तो ये ऋषि जैमिनी जो है ये पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक थे। उत्तर मीमांसा के कौन थे दोस्तों? तो वादरायण मुनि जो थे ये उत्तर मीमांसा के प्रतिपादक थे। आपको याद रखना है, सांख्य दर्शन कपिल मुनि, योग दर्शन पतंजलि, न्याय दर्शन गौतम ऋषि, वैशेषिक दर्शन कनाद मुनि, पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा वादरायण। तो बस आपको ये याद रखना है, इतने से आपका काम बन जाएगा। तो बात आती है कि उत्तर वैदिक काल में, यानी कि जो मनुस्मृति थी उत्तर वैदिक काल में जो लिखा गया था, उसमें कुछ 16 संस्कार मनुष्य के जीवन में जन्म से लेकर मृत्यु तक के कुछ संस्कार का वर्णन किया गया है, जो कि 16 संस्कार थे दोस्तों। 16 संस्कार में आता है गर्भाधान संस्कार, पुंसवन संस्कार, ठीक है दोस्तों, पुंसवन संस्कार, गर्भाधान संस्कार, सीमांतोयन संस्कार, ठीक है, जातकर्म संस्कार, नामकरण संस्कार, निष्क्रमण संस्कार, अन्नप्राशन। तो 16 संस्कार है। हम लोग वन बाय वन एक एक करके इन सारे संस्कार पर चर्चा करते हैं, जिसको, जिससे आपको याद करने में आसानी हो सके। तो जो गर्भाधान होता था दोस्तों, तो क्या होता था कि जो गर्भ में शिशु पलता है, गर्भ में जो गर्भाधान मतलब कि जो गर्भा गर्भावस्था से पहले जो गर्भ धारण करने की जो स्थिति होती है स्त्रियों की, तो जब गर्भ धा-, जब गर्भाधारण करना स्त्रियां चाहती है या गर्भाधान करने के समय स्त्रियों को ये कहा गया है, वेदों में, वेदों में कहा गया है कि उसे खुश रहना चाहिए, मन का प्रसन्न होना चाहिए, जिससे उत्तम संतान की प्राप्ति होती है। तो गर्भास्थापन के बाद, जैसे कि गर्भास्थापन के बाद अनेक प्रकार के आक्रमण, अनेक प्रकार के, अ, व्यवधान देखे गए हैं, उन व्यवधान से बचने के लिए एक विधि पूर्वक गर्भाधान संस्कार कराया जाता था ताकि जो होने वाली संतान है वो क्या हो, बहुत ही क्या हो, सुयोग्य हो और उत्तम हो। ठीक है दोस्तों, तो ये गर्भाधान संस्कार होता था, तब जाके ये सबसे पहला जो जन्म से लेकर मृत्यु तक में उत्तर वैदिक काल में या फिर अभी भी इन संस्कार को हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में माना जाता है दोस्तों। तो इन सारे संस्कार को एक एक करके डिटेल में जानना हम लोगों का कर्तव्य बनता है और इससे, इसको एक बार आप जान जाएंगे तो इससे रिलेटेड सारी भ्रांतियां दूर हो जाएंगी और आपको जब आ, सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा तो आपको याद रखना भी आसान होगा। तो दूसरा संस्कार था पुंसवन संस्कार। गर्भाधान के तीन महीने के बाद ये संस्कार किया जाता था दोस्तों। ऐसा माना जाता है कि जो गर्भाधान के तीन महीने तक में शिशुओं का मस्तिष्क जो होता है वो विकसित करने लगता है, तो उस समय शिशुओं को संस्कार दिया जा सकता है, उस समय संस्कार देना शुरू करता है। तो शिशु जो है गर्भाधान, शिशु इस समय से सीखना शुरू कर देता है। तो इसका जो उदाहरण है कि जो ये द्रौप अर्जुन का जो था सुभद्रा को, अर्जुन जो था सुभद्रा को एक चक्रव्यूह तोड़ने का जो मार्ग बताते हैं वो गर्भ अवस्था में ही बताते हैं और वो वहीं से उसको सीख लेता है। तो जो ये पुंसवन संस्कार है ये दूसरा संस्कार है। तीसरा संस्कार आता है सीमांतोन्नयन संस्कार। सीमांतोन्नयन संस्कार, ये संस्कार गर्भाधान के छह से आठ महीने में किया जाता है। छह से आठ महीने में, ये तीन महीने में। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या होता है कि इस समय जो होता है गर्भ में पलने वाले शिशु जो होता है वो सीखने के काबिल हो जाता है। तो इस समय ऐसा कहा जाता है कि जो स्त्री होती है, जो गर्भ, जो माँ होती है, जो माताएं होती है, इनको अपने आचार विचार व्यवहार रहन सहन को उस तरह से रखना चाहिए जैसा वे अपने संतान से चाहता है। ठीक है, जैसा वे अपने संतान से चाहती है। अच्छे स्वभाव, अच्छे गुण, कर्म, इन सब का के लिए उनको अच्छे अच्छे बुक्स पढ़ने का जरूरत है। जो जैस जिस देवता को वो मानते हैं, जिस इष्ट को मानते हैं, उसका ध्यान करने का जरूरत है। तो ये है सीमांतोन्नयन संस्कार। अब आता है दोस्तों अगला संस्कार जात कर्म संस्कार। यहाँ देख रहे होंगे आप जात कर्म संस्कार के। तो जब ज, जन्म हो जाता है उसके बाद जात कर्म संस्कार को संपन्न कराया जाता है दोस्तों। इसमें क्या होता है कि जन्म के बाद जात कर्म संस्कार किया जाता था। तो जात कर्म संस्कार में होता था, इस संस्कार को करने से विधिपूर्वक कई प्रकार के दोष दूर हो जाते थे शिशुओं से। और कहा जाता है कि इसमें शहद और घी शिशुओं को चटाया जाता था, शहद और घी शिशुओं को चटाया जाता था, जिससे कि बच्चा स्वस्थ हो पाए और वो बहुत ज़्यादा ए मतलब वो दीर्घायु हो, उसका एज बहुत ज़्यादा, वो लंबा आयु तक जिए। ठीक है, तो इससे होता था। और उस समय जात कर्म के समय, जात कर्म संस्कार के समय वैदिक मंत्रों का उच्चारण किया जाता था दोस्तों, जिससे कि बच्चे को एक बहुत ही मस्तिष्क, एक बहुत ही विकसित मस्तिष्क मिले, वैदिक उच्चारण किया जाता था। ये हुआ जातकर्म संस्कार। अगला संस्कार है नामकरण संस्कार। आपको याद रखना है एक एक संस्कार, आप वीडियो को देखिएगा आपको सारा संस्कार याद हो जाएगा। नामकरण संस्कार तो जन्म के ग्यारहवें दिन, याद रखना है, जन्म के ग्यारहवें दिन नामकरण संस्कार को संपन्न कराया जाता था। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जन्म के ग्यारहवें दिन नामकरण किया जाता है दोस्तों। आजकल होता है कि नाम ऐसे ही रख दिया जाता है कुछ भी, जो कि बहुत ही गलत है दोस्तों। आपको जो हिंदू धर्म में है उसको नामकरण, एक नामकरण संस्कार ज्योतिष शास्त्र के अनुसार ही कराना चाहिए, क्योंकि नाम का इम्पैक्ट लोगों के जीवन पर उस तरह से ही पड़ता है जैसे कि अगर आप कोई साफ वस्त्र पहन रहे हैं या फिर आप गंदा वस्त्र पहन रहे हैं, तो जिस तरह से आपका मन, आपका व्यवहार में परिवर्तन देखने को मिलेगा, तो नाम से भी ऐसा माना जाता है कि नाम से भी लोगों के जीवन पर अफेक्ट पड़ता है। इसीलिए नामकरण संस्कार का भी बहुत महत्वपूर्ण था। अगला संस्कार आता है निष्क्रमण संस्कार, ठीक है, निष्क्रमण संस्कार ये होता था दोस्तों जन्म के चौथे महीने में। ये यहाँ पर दिख रहा होगा आपको, जन्म के चौथे महीने में निष्क्रमण संस्कार संपन्न कराया जाता था। निष्क्रमण का मतलब होता है बाहर निकलना। इस इस संस्कार को इस जो शिशु होते थे उसके पिता के द्वारा संपन्न कराया जाता था। और अभी भी हिंदू धर्म में इस सारे संस्कार को बहुत सारे लोग संपन्न कराते हैं दोस्तों, और संपन्न कराना भी चाहिए। तो निष्क्रमण संस्कार का मतलब होता है बाहर निकलना। इसमें क्या होता है, शिशु के पिता जो होते हैं, हम लोग जान मानते हैं कि जो हमारा शरीर है वो पांच तत्व से बना है, जिसे पंचभूत कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पंचभूत। कौन कौन से तत्व हैं? पृथ्वी, अग्नि, वायु और जल, और क्या होता है वायु, सॉरी ये क्या है दोस्तों, धातु। तो ये पांच तत्वों से मिलकर बना होता है। इन इन सारे पांच तत्वों के जो देवी देवता होते हैं, उनसे जो शिशु के पिता होते हैं वो क्या करते हैं, प्रार्थना करते हैं कि मेरे बच्चे का स्वास्थ्य सही हो और वो दीर्घायु हो। अगला संस्कार आता है जिसे कि छठा संस्कार बोलते हैं, ये है अन्नप्राशन संस्कार दोस्तों। ये जन्म से पांचवें छठे महीने में या छठे सातवें महीने में अन्नप्राशन संस्कार का संपन्न कराया जाता है। इसमें क्या होता है, अन्नप्राशन संस्कार में उत्तम प्रकार का, मतलब बहुत ही अच्छे तरीके से बना हुआ पकवान, खीर, पूड़ी, खिचड़ी, एक पूड़ी नहीं, खीर, खिचड़ी, चावल, ये सब बच्चे को खिलाया जाता है दोस्तों, ठीक है। अगला संस्कार का बात करते हैं तो अगला संस्कार में आता है चूड़ा कर्म संस्कार। कौन सा? चूड़ा कर्म संस्कार। चूड़ा कर्म संस्कार यानी कि मुंडन, ठीक है दोस्तों, मुंडन संस्कार संपन्न कराया जाता है। ये आपका सातवां संस्कार है। कौन सा? ये आपका सातवां संस्कार है, चूड़ा कर्म संस्कार, ठीक है। अब बात आती है कि ये जो चूड़ा कर्म संस्कार होता था दोस्तों, ये जन्म से आ, ये जन्म से एक वर्ष, तीन वर्ष, पांच वर्ष या सात वर्ष में कराया जाता था दोस्तों। तो बच्चे इस इस चूड़ा कर्म संस्कार के द्वारा ये ये मान, मान्यता है कि इससे क्या होता है कि बच्चों का सिर मजबूत होता है, बुद्धि तेज होता है। तो ठीक है दोस्तों, अगला संस्कार है, जो अगला संस्कार आता है दोस्तों, यहाँ पर आप लोगों को दिख रहा होगा, जिसका नाम है कर्ण वेधन। ठीक है, इसका नाम है कर्ण वेधन या फिर कर्ण छेदन। ठीक है, इसमें क्या होता था, बच्चे का, शिशुओं का कान को छेदा जाता था इसमें। तो इसको क्यों किया जाता था, इसके चार कारण होते थे। एक तो कि वो आभूषण पहन सके। आप लोग देखते होंगे कि जो पुराने जमाने के जब सीरियल आप लोग देखते होंगे, उसमें देखते होंगे कर्ण कवच कुंडल, ये कवच कुंडल ये सब पहनते थे, कुंडल सब, तो आभूषण पहनने के लिए। और दूसरा कारण था कि इसके मान्यता है कि राहु और केतु का बुरा प्रभाव कर्ण छेदन से खत्म हो जाता था। तीसरा कारण था एक्यूप्रेशर, तीसरा कारण था एक्यूप्रेशर। इससे क्या होता था कि जो इससे मान्यता है, और ये ये सही भी है दोस्तों, कि जो मस्तिष्क तक जाने वाली जो ब्लड है ये मस्तिष्क तक बहुत अच्छे से फ्लो हो पाता है, जिससे बुद्धि तेज होता है। चौथा कारण है कि इससे सुनने की शक्ति तेज होती है और बहुत सारे रोगों का रोकथाम होता है इस कर्ण छेदन करने से। आज भी बहुत सारे लोग कान को छेदवाते हैं, अगर आ, कुछ रोग हो जाता है उसे तो कान को छेदवाने के लिए उसको कहा जाता है। फिर उसके बाद यौन इंद्रियां भी इससे मजबूत होती है दोस्तों, होती थी। तो कर्ण छेदन हो गया अगला संस्कार। फिर आता है उपनयन संस्कार। ये देखिए उपनयन, ठीक है, उपनयन संस्कार। और एक होता है विद्यारंभ, ठीक है दोस्तों। तो जो उपनयन संस्कार होता था, ये संस्कार हर एक सनातन धर्म वाले लोगों को करना चाहिए, उपनयन संस्कार। इसमें कि उपनयन का मतलब होता है, उप का मतलब होता है पास और नयन का मतलब होता है ले जाना, यानी कि गुरु के पास ले जाना। उपनयन संस्कार का मतलब होता है गुरु के पास ले जाना विद्या आरंभ करने के लिए। अगला संस्कार है विद्यारंभ, ठीक है दोस्तों, अगला संस्कार है विद्यारंभ। उसके बाद जैसे ही आप गुरु के पास जा रहे हैं गुरुकुल में विद्या को सीखने के लिए, फिर आता है वेदारंभ। इसमें क्या होता है, गुरु शिष्यों को वेदों की शिक्षा देते थे। जो चार वेद होते थे, उसके जुड़े वेदांग होते थे, उपनिषद होते थे, आरण्यक होते थे, ब्राह्मण ग्रंथ होते थे, उन सारे वेद वेदांग का क्या होता था, इनको शिक्षा दिया जाता था गुरु के द्वारा गुरुकुल में। तो वेदारंभ हो गया। अगला संस्कार होता था केशांत। तो दोस्तों हम लोगों ने देखा मुंडन। तो जो जब अपना शिशु जिंदगी का स्टार्ट करता है उस समय भी ये क्या होता है कि केस का मुंडन करवाया जाता है। जब जब शिशु जब शिक्षा प्राप्ति के बाद भी प्राचीन काल में केशांत मतलब कि मुंडन का प्रथा था दोस्तों, उसके बाद भी शुद्धिकरण कराया जाता था कि आप शिक्षा प्राप्ति कर लिए, आप ब्रह्मचर्य जीवन से निकल चुके हैं, अब आप गृहस्थ जीवन में जाने के लिए रेडी हैं। तीसरा अगला संस्कार आता था समावर्तन।
अगला संस्कार आता था समावर्तन। समावर्तन संस्कार आप लोग इस वीडियो के PDF को टेलीग्राम लिंक से देख लीजिएगा, वीडियो को देख लीजिएगा, आपको याद हो जाएगा। समावर्तन का मतलब होता है फिर से लौटना। समावर्तन का मतलब होता है फिर से लौटना, यानी कि विद्या प्राप्त करके समाज की ओर लौटना, फिर से लौटना समावर्तन कहलाता था। इस संस्कार में जो गुरु होते थे, जो शिष्यों को, देखिए यहाँ पर चारों ओर शिष्यों को समझाते थे कि अब आप लोग विद्या ग्रहण कर चुके हैं, आपको जो वेद वेदांग के विद्वान बन चुके हैं, अब आप गृहस्थ जीवन में लौटेंगे, ब्रह्मचर्य जीवन को छोड़कर आप जीवन के संघर्षों के लिए तैयार हैं। ये होता था समावर्तन। समावर्तन के बाद आता था विवाह संस्कार। तो इसमें क्या कहा जाता है कि विवाह संस्कार बहुत ही महत्वपूर्ण संस्कार है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्कार है दोस्तों। हर एक व्यक्ति को उचित उम्र में विवाह करना चाहिए, ये वेदों में कहा गया है। वेदों में कहा गया है कि हर एक व्यक्ति को उचित उम्र में विवाह कर लेना चाहिए। अगला क्या है कि विवाह के द्वारा कहा गया है वेदों में कि विवाह के द्वारा आप केवल सृष्टि के विकास ही नहीं, आप आध्यात्मिक और मानसिक विकास भी करते हैं। पितृ ऋण से भी मुक्त होते हैं, पितृ ऋण से भी मुक्त होते हैं। यानी कि विवाह संस्कार बहुत ही सर्वाधिक महत्वपूर्ण संस्कार था और अभी भी है दोस्तों। और सबसे लास्ट में संस्कार आता है अंत्योष्टि संस्कार। कौन सा संस्कार? अंत्योष्टि संस्कार। तो ये होता है दोस्तों, जब मृत्यु आता है तो उस समय जो अंतिम संस्कार किया जाता है, मुखाग्नि जब दिया जाता है, वो संस्कार मतलब जन्म से मृत्यु को लेकर 16 संस्कारों का चर्चा वैदिक ग्रंथ में किया गया है। उन सारे संस्कारों के बारे में हम लोगों ने डिटेल से जाना। अब आते हैं बात कि उस समय जो विवाह संस्कार होते थे, तो विवाह के उस समय क्या-क्या प्रकार होते थे। तो विवाह के 8 प्रकार होते थे, हुआ करते थे, उनका चर्चा हम करते हैं दोस्तों। तो विवाह के प्रकार में सबसे पहला विवाह होता था ब्रह्म विवाह। इसमें क्या होता था, जो वर पक्ष और वधु पक्ष दोनों पक्षों की जब सहमति होती थी, ठीक है दोस्तों, जब दोनों पक्ष अपने अपने सहमति के द्वारा वर वधु का विवाह करवाते थे तो उसे ब्रह्म विवाह कहा जाता था, ठीक है, ब्रह्म विवाह। और ये जो आजकल अरेंज्ड मैरिज होता है, ठीक है, आजकल होता है अरेंज्ड मैरिज, वर वधु को लड़की के माता पिता देखकर अच्छे से शादी विवाह करवाते हैं, तो उस समय वो ब्रह्म विवाह था दोस्तों। अगला विवाह आता है, विवाह का प्रकार देव विवाह। आपको याद रखना है सारे विवाह को। देव विवाह वो विवाह होता था किसी सेवा कार्य के, मतलब किसी सेवा कार्य के मूल्य के रूप में अपनी कन्या को दान में दे देना। तो देव विवाह होता था मतलब किसी धार्मिक अनुष्ठान के लिए, मतलब ऋषि मुनि के आश्रम में अपने कन्या को दान में दे देना देव विवाह कहलाता था। इसका मतलब होता था कि देव विवाह ये सेवा, सामाजिक सेवा या फिर बोल सकते थे धार्मिक अनुष्ठान के लिए अपनी कन्या, अपनी पुत्री को, अपनी बेटी को दान में दे देना कहलाता था देव विवाह। अगला विवाह आता है आर्य विवाह, आर्य विवाह।
तो आर्य विवाह में क्या होता था कि जो कन्या पक्ष वाला होता था, वधु पक्ष वाला होता था, इसमें क्या होता है, वधु का, कन्या का मूल्य देकर, ठीक है, मूल्य देकर विवाह करना। आर्य विवाह में क्या होता था कि कन्या के जो मूल्य देकर विवाह करवाता था। आजकल जो दहेज प्रथा चलता है, हम लोग आर्य विवाह ही करते हैं दोस्तों। अगर दहेज लेकर विवाह कर रहे हैं तो उसे आर्य विवाह कहते हैं दोस्तों, आर्य विवाह, ठीक है। अगला विवाह आता है प्रजापत्य विवाह। तो जो कन्या की सहमति के बिना, ठीक है, कन्या की सहमति के बिना जो विवाह कराया जाता है उसे बोला जाता है प्रजापत्य विवाह। बहुत सारे विवाह होते हैं जिसमें लड़की राजी नहीं होती है, जिसमें बेटियाँ राजी नहीं होती, कहती है अभी हमें पढ़ना है, अभी हमें विवाह नहीं करना है डैडी, लेकिन फिर भी डैडी बोलता है नहीं विवाह तो करना ही होगा, शादी तो करना ही होगा, शादी का एज हो गया है। तो उस टाइप का विवाह को प्रजापत्य विवाह कहते हैं। और ये सब विवाह आप लोग जान ले, ठीक है। अगला विवाह का, अगला विवाह जो है उसे गंधर्व विवाह कहते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसमें क्या होता है कि परिवार वालों की सहमति, जो आजकल कहते हैं ना लव मैरिज कर लिया, घर से भाग कर शादी कर लेना, तो जो परिवार वालों की सहमति के बिना, जिसमें कि माता पिता की सहमति ना हो, उस तरह का जो विवाह होता था उसे गंधर्व विवाह कहा जाता था। इसमें परिवार का सहमति नहीं होता था दोस्तों। एक ऋषि एक थे दुष्यंत, उसने शकुंतला से, दुष्यंत ने शकुंतला से गंधर्व विवाह किया था और उसके ही पुत्र थे भरत, जिसके नाम पर हमारे देश का नाम भारतवर्ष पड़ा है, जिसका चर्चा हम लोगों ने अपने सबसे पहले वीडियो में किया था। अगला विवाह आता है असुर विवाह। तो कन्या को खरीद कर, ठीक है, कन्या को खरीद कर विवाह कर लेना, मतलब कन्या के लिए मूल्य दे देना, ठीक है। आर्थिक रूप से जो कमजोर होती है, आजकल भी ऐसा होता है कि जाकर गांव समाज में गरीब घर से जाकर लड़की को पैसे देकर लेकर आया जाता है, तो उस तरह का विवाह कहलाता था असुर विवाह, और वे विवाह आजकल भी हो रहा है दोस्तों। अगला विवाह आता है राक्षस विवाह, कन्या की सहमति के बिना। तो एक विवाह था कौन सा दोस्तों, एक विवाह जिसमें कन्या की सहमति के बिना माता पिता करवा देता था, तो वो विवाह, और एक है राक्षस विवाह, राक्षसी तौर पर, मतलब कन्या को जो लड़कियाँ होती है उसको किडनैप करके उसकी सहमति के बिना जबरदस्ती विवाह करना राक्षस विवाह कहलाता है। अगला आता है पैशाच विवाह। तो कन्या को, जैसे कि पैशाच विवाह में क्या होता है कि कन्या को बेहोश कर देना, ठीक है, बेहोश कर देना, उसको कोई बेहोशी वाला दवा खिला देना, उसको मदहोश कर देना, बेहोश कर देना, उसके बाद उसके उससे शारीरिक संबंध बना लेना, उसका गलत फायदा उठाना, उस तरह का जो कृत्य करता है, उस तरह का जो कुकृत्य करता है लोग, उसे पैशाच विवाह कहा जाता है। और ये आठ प्रकार के विवाह का चर्चा उत्तर वैदिक काल के ग्रंथों में देखने को मिला है। और हम लोगों ने देखा कौन कौन से विवाह को देखा दोस्तों, तो हम लोगों ने देखा हम लोगों ने देखा, यहाँ देखिए हम लोगों ने देखा ब्रह्म विवाह, देव विवाह, आर्य विवाह, प्रजापत्य विवाह, अगला देखा गंधर्व विवाह, असुर विवाह, राक्षस विवाह, पैशाच विवाह। इन सारे विवाह के बारे में हम लोगों ने देखा। अब हम लोग देखते हैं कि वैदिक धर्म मतलब उत्तर वैदिक काल से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण तथ्य। तो ऋग्वेद में उल्लेख किए गए कितने बार कौन से शब्द है, ये एग्जामिनेशन में मतलब अगर बोला जाए बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है दोस्तों, आपको इसे याद रखना ही रखना है, चार बार पांच बार इसे देखना है, याद हो जाएगा। अगर पूछा इसमें से कौन सा इंपॉर्टेंट है वो हम आपको पहले करवा देते हैं। इंद्र का उल्लेख ऋग्वेद में अढ़ाई सौ बार किया गया है, जो कि हमने पहले ही बताया था। ऋग्वेद में सबसे महत्वपूर्ण देवता इंद्र, जिसका उल्लेख अढ़ाई सौ बार किया गया है, ढाई सौ बार। अग्नि का उल्लेख दो सौ बार किया गया है, गाय का उल्लेख एक सौ छिहत्तर बार, इसका हम लोगों ने बहुत बार चर्चा कर चुका है। और आता है विष, जिसे कि विष होता था उसका उल्लेख किए थे हम लोगों ने, विष का उल्लेख किया गया था ऋग्वेद में एक सौ सत्तर बार। सोम देवता का उल्लेख एक सौ चौवालीस बार, वरुण का किया गया है तीस बार, वरुण देवता का उल्लेख किया गया है तीस बार, जन का उल्लेख किया गया है दो सौ पचहत्तर बार, कृषि का उल्लेख किया गया है तैतीस बार, यानी कि बहुत कम बार किया गया है, जिससे पता चलता है कि ऋग्वैदिक काल में कृषि का जो इंपॉर्टेंस था उतना ज्यादा नहीं था। सभा का उल्लेख किया गया है आठ बार, समिति का उल्लेख नौ बार, तो ये सब यमुना का उल्लेख तीन बार, गंगा का उल्लेख बहुत कम बार किया गया है दोस्तों, लेकिन सिंधु का उल्लेख बहुत किया गया है। इससे पता चलता है कि ऋग्वेद काल, ऋग्वैदिक काल में सिंधु नदी सर्वाधिक महत्वपूर्ण नदी थी दोस्तों। तो ये हो गई आपके इंपॉर्टेंट कुछ टर्म्स, कुछ शब्द जिसका उल्लेख कितना बार किया गया, आप लोगों को बस इतना ही देखना है, इतने से ही क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। अगला आता है कि उस समय के कुछ अधिकारी जिसके बारे में हम लोग देखते हैं। वहां के सेनानी, सेनानी जिसको ऋग्वैदिक काल में, वैदिक काल में जो सेनानी होते थे वो सेनापति होते थे। ग्रामीणी गांव का मुखिया होता था। संग्रहिता, ठीक है, जिसके अधिकारी के बारे में हम लोगों ने उत्तर वैदिक काल में देखा। कोषाध्यक्ष यानी कि जो फंड को कलेक्ट करके फंड को देख देख रेख जो करता है, वो फाइनेंशियल जो देख रेख करता है उसे कोषाध्यक्ष कहा जाता है, संग्रहिता को। भागदूत, कर संग्राहक, टैक्स जो कलेक्ट करता है उसे भागदूत कहा जाता था। सूत मतलब रथ सेना का नायक, आप लोगों ने सुना होगा, महाभारत देखा होगा आप लोगों ने, तो देखा होगा सूत पुत्र कर्ण, तो सूत होते थे जो रथ चलाते थे, सूत रथ सेना का जो नायक होता था उसे सूत कहा जाता था दोस्तों। अगला आता है गोवी कर्तन, यानी कि गवाध्यक्ष, मतलब गोवी कर्तन होता था जो गौ गौओं के, गाय के जो ये होते थे, चारागाह होते थे, गायों के देख रेख करने वाले अध्यक्ष जो होते थे वो होते थे गोवी कर्तन। ये उत्तर वैदिक काल में महत्वपूर्ण अधिकारी ये थे, गोवी कर्तन, संग्रहिता, ठीक है दोस्तों। अब आता है अक्षावप, ठीक है, अक्षावप आय व्यय और गणनाध्यक्ष, मतलब पैसे का देख रेख जोड़ तोड़ करना, वो उसे अक्षावप कहा जाता था। आगे आता है पालागल, ये जो होता था विदूषक का पूर्वज। महिषी, महिषी कहा जाता था रानी को, तक्षण कहा जाता था बढ़ई को, और उसके बाद जो कृषि संबंधी कुछ शब्दावली है दोस्तों, जिसे कि आपको याद रखना है, ठीक है, कृषि से रिलेटेड कुछ टर्म्स है उसे याद रखना है। लांगल कहा जाता था हल को, वृक कहा जाता था बैल को, उर्वरा कहा जाता था जुते हुए खेत को उर्वरा कहा जाता था। ये पूछा गया बहुत क्वेश्चन है। सीता, अगर आपसे पूछा जाए कि सीता उत्तर वैदिक काल में सीता किसे कहा जाता था, जो हल से, हल ये जब जोतते थे खेतों को तो हल से बनी जो नालियां होती थी उसे सीता कहा जाता था। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अगला आता है, ये आप लोग देख लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट है उर्वरा और सीता, ठीक है। अगला हम लोग देखते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रिलेटेड वैदिक साहित्य से। तो जो दो जैन तीर्थंकर थे, ठीक है, जैन तीर्थंकर हम लोग जैन धर्म में देखेंगे जैन तीर्थंकरों तीर्थंकरों के बारे में, तो जो दो जैन तीर्थंकरों का उल्लेख ऋग्वेद में किया गया है, उन दो जैन तीर्थंकरों का नाम है अरिष्टनेमि और पार्श्वनाथ। आप लोग जब जैन धर्म पढ़ेंगे तो तेईसवें तीर्थंकर थे पार्श्वनाथ, ठीक है। तो अरिष्टनेमि और पार्श्वनाथ का ऋग्वेद में उल्लेख किया गया है। अस्तो मा सदगमय का उल्लेख सर्वप्रथम किसमें किया गया है? ऋग्वेद में। सबसे प्राचीन ब्राह्मण ग्रंथ कौन था? कृष्ण वेद, कृष्ण यजुर्वेद का ब्राह्मण ग्रंथ, ठीक है दोस्तों। सबसे प्राचीन उपनिषद कौन है? छंदोग्य उपनिषद और बृहदारण्यक उपनिषद। हम लोग, हमने आपको बताया है कि बृहदारण्यक उपनिषद में क्या-क्या टर्म्स यूज हुए हैं, इसमें कौन सा टर्म पहली बार यूज हुआ है, आप लोग हमारे वीडियो को देख सकते हैं। जो प्रथम तीन आश्रम है, ठीक है दोस्तों, बाल आश्रम, गृहस्थ आश्रम और वानप्रस्थ आश्रम, एवं श्री कृष्ण का सर्वप्रथम उल्लेख किस उपनिषद में किया गया है? तो छांदोग्य उपनिषद में। किस उपनिषद में? छांदोग्य उपनिषद में। हम लोगों ने देखा था कि जो जाबलोपनिषद था, उत्तर वैदिक काल जब हम लोग पढ़ रहे थे आज के वीडियो में, जाबलोपनिषद में सर्वप्रथम चार आश्रम का उल्लेख किया गया है, बाल आश्रम, गृहस्थ आश्रम, वान आश्रम और संन्यास, ठीक है। तो ये था दोस्तों। अब ये जो छांदोग्य उपनिषद में देख लिया, चारों आश्रम का उल्लेख जाबलोपनिषद में किया गया था, इसके बारे में अभी हम लोग ने चर्चा किया। पुनर्जन्म का, पुनर्जन्म का सर्वप्रथम उल्लेख अगर आपसे पूछा जाए तो आप लोगों को बोलना है शतपथ ब्राह्मण और बृहदारण्यक उपनिषद में पुनर्जन्म का सर्वप्रथम उल्लेख किया गया है। एक आता है दोस्तों ईशोपनिषद, जिसका चर्चा हम लोग पहले भी कर चुके हैं और आज भी बता रहे हैं कि गीता से जो निष्काम कर्म यानी कि कर्म करो फल की चिंता मत करो, इसका जो, इसका जो सबसे पहले उपयोग किया गया था उल्लेख है ईशोपनिषद में है। अगला आता है कि भरत, जो कि कबीले का, भरत कबीले का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ किया गया था? ऋग्वेद में। ऋग्वैदिक काल का सर्वप्रथम देवता इंद्र था, हम लोगों ने देखा। उत्तर वैदिक काल का प्रजापति था। राजसूय यज्ञ का, का सर्वप्रथम उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में था, ये भी हम लोगों ने देखा है। ऋग्वैदिक काल में सर्वाधिक प्रयुक्त होने वाली धातु जो थी अयस थी, कांस्य या तांबा। लेकिन उत्तर वैदिक काल में इस अयस को क्या कहा गया दोस्तों? कृष्ण अयस को लोहा, श्याम अयस को भी लोहा कहा गया और लौह अयस को तांबा कहा गया था, याद रखना इसे। ऋग्वैदिक काल की सर्वाधिक स्तुत्य नदी मतलब सिंधु नदी, सर्वाधिक बार जो यूज किया गया नदी है, जिसे सबसे महत्वपूर्ण नदी माना गया है, उसे कहा गया सिंधु नदी।
ऋग्वेद की सबसे पवित्र नदी दोस्तों उसे सरस्वती नदी थी। चारों वर्ण का सर्वप्रथम उल्लेख ऐतरेय ब्राह्मण में किया गया है। चारों वर्ण कौन कौन से? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, शूद्र और वैश्य। याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद का उल्लेख बृहदारण्यक उपनिषद में किया गया। वैश्य शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ किया गया है दोस्तों? वाजसनेयी संहिता में। श्वेताश्वतर उपनिषद में किसके लिए समर्पित है दोस्तों? रुद्र देवता को। और हम लोगों ने देखा था कि सावित्री देवता को समर्पित ऋग्वेद के तीसरे मंडल का रचना किसने किया था? तो ये किया था विश्वामित्र ने, ठीक है। अब आता है कि कृषि संबंधी जो प्रक्रिया था उसका उल्लेख ऋग्वेद के, मतलब कृषि का उल्लेख ऋग्वेद के चौथे मंडल में किया गया है। ये हम लोगों ने जब ऋग्वेद को पढ़ा था, मतलब प्राचीन भारत के ऐतिहासिक स्रोत में, धार्मिक ग्रंथ में, तो हम लोगों ने देखा था। आज हम लोगों ने उत्तर वैदिक साहित्य को, उत्तर वैदिक काल को पूरे डिटेल से समझा। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेरीज है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। अब आप लोग अगर ये वीडियो को देख जाते हैं तो यहाँ से एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है दोस्तों। कोई भी एग्जाम में, वन डे एग्जामिनेशन में आपका कोई भी क्वेश्चन यहाँ से छूटने नहीं जा रहा है। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है तो आप हमें वीडियो को लाइक कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा बनाया गया ये रिसर्च, ये जो डिटेल्ड रिसर्च, डिटेल्ड कंटेंट जो लेकर हम आप लोगों के लिए आते हैं, आपको उसका नोटिफिकेशन आसानी से मिल पाए और जो भी वीडियो अपलोड या वीडियो आए आप लोगों के लिए, आप उसे देखकर आप उसका लाभ उठा सके दोस्तों। तो तब तक के लिए अलविदा दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो फिर से बोल रहा हूँ कि आप कमेंट करें, लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, ताकि हम आपके, आपके, आपके सपोर्ट से मोटिवेट हो और आपके लिए अच्छे अच्छे कंटेंट, आपके लिए अच्छे अच्छे डिटेल्ड कंटेंट आपके लिए ला सके दोस्तों। तो तब तक के लिए अलविदा। और दोस्तों आस, हम आपके लिए यही दुआ कर सकते हैं कि आप स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें। तो चलते हैं दोस्तों, अगले क्लास में मिलते हैं।